Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं IDFC FIRST BANK के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी का रिजल्ट आ चुका है, तो हम लोग मेनली फोकस करेंगे कंपनी के रिजल्ट पे। और अगर कंपनी के रिजल्ट को हमसे पूछोगे शॉर्ट में यहाँ पे कैसा लगा हमें, तो मेरा जवाब है कि यहाँ पे कंपनी के रिजल्ट थोड़ा सा हम कहेंगे कि डिसअपॉइंटिंग था और मार्केट ने भी ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर रिफ्लेक्ट करते दिखाया है। मंडे को मार्केट ओपन होते ही थोड़ा सा अगर देखो तो यहाँ पे गैप डाउन देखने के लिए मिला है और आज भी कुछ खास यहाँ पे रिकवरी देखने के लिए नहीं मिली है। और ट्रेडिंग व्यू पर तो नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको मार्केट एस्टिमेट्स भी दिखा देता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो रेड्स जो देखने के लिए मिल रहा है इसका मतलब नेगेटिव सरप्राइज है। मार्केट जो एक्सपेक्ट कर रही थी उससे 3.69% यहाँ पे डाउन साइड पे कंपनी ने अपना रिजल्ट लेके आया है। यहाँ पे रेवेन्यू के अंदर हम लोग को या मतलब सेल्स के अंदर डेफिनेटली अपसाइड देखने के लिए मिला है, बट ओवरऑल नेट प्रॉफिट की जब हम लोग बात करते हैं तो उसके अंदर थोड़ा सा डाउन साइड पे हम लोग को रिजल्ट दिखाया है कंपनी ने। सेल्स की बात की जाए तो 28% से, एबिट की बात की जाए तो 21% से, नेट प्रॉफिट 10% और ईपीएस यहाँ पे 15% से डाउन साइड गया है। नेट प्रॉफिट और ईपीएस गिरने के यहाँ पे दो रीजंस हैं। पहला अगर देखा जाए तो कंपनी के ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए और साथ ही साथ यहाँ पे प्रोविजंस भी यहाँ पे कंपनी के थोड़े से हम लोग को बढ़ते नजर नजर आ रहे हैं। तो इससे होता क्या है, इन दोनों चीज़ें से बढ़ने से होगा कि नेट प्रॉफिट पे दबाव पड़ता है। अब ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस की बात की जाए तो यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्यों बढ़ रहे हैं, क्योंकि कंपनी अगर देखो तो लगातार यहाँ पे ग्रो कर रही है, अपने नए नए ब्रांचेस खोल रही है। और जब नए ब्रांच कोई भी कंपनी खोलती है तो वहाँ पे ऐसा नहीं होता कि अगले ही दिन से कस्टमर आना स्टार्ट हो जाए। कस्टमर आने में थोड़ा सा समय लगता है, नए कस्टमर आएंगे, नया डिपॉजिट करेंगे, तब जाके यहाँ पे बैंक को कुछ ना कुछ फायदा होगा। लेकिन जैसे जैसे अगर लगातार ये लोग ग्रो करते जाते हैं और अभी यहाँ पे अपना पेस ये लोग स्लो नहीं करते हैं, तो आने वाले समय में भी ये चीज़ें कंटिन्यूड फॉर्म में हम लोग को नजर आ सकती है। तो इसलिए अगर देखा जाए तो बैंक ने पिछले ही क्वार्टर में यहाँ पे अनाउंस किया था कि अभी यहाँ पे ग्रोथ ये लोग जो कर रहे हैं वो सस्टेन्ड वे में करेंगे, मतलब और ज़्यादा एग्रेसिव वे में यहाँ पे ब्रांचेस खोलते यहाँ पे हम लोग को नहीं नजर आएंगे। तो वो पिछले क्वार्टर ही हम लोग को समझ में आ गया था कि कंपनी ऐसा क्यों कर रही है। यूजुअली ऐसे स्टेटमेंट आते हैं तो उसका मतलब क्लियर हो जाता है कि कंपनी यहाँ पे समझ रही है कि अगर और ज़्यादा ये लोग ब्रांचेस खोलेंगे तो लॉसेस कर सकती है यहाँ पे बैंक। तो इसलिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो करेंटली ये चीज़ हमें लगता है कि आने वाले 2 से 3 क्वार्टर के अंदर ये सारी चीज़ें स्टेबलाइज हो जानी चाहिए। आने वाले 2 से 3 क्वार्टर में एक्सपेंसेस और यहाँ पे जो कंपनी सेल्स कर रही है वो कहीं ना कहीं हम लोग को एक परफेक्ट रेशियो में नजर आ सकते हैं। लेकिन ये अभी 1 से 2 क्वार्टर और 3 क्वार्टर के अंदर थोड़ा सा ये चीज़ें हम लोग को देखने के लिए मिल सकती है कि ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कंपनी के ज़्यादा साइड पर है और इसके साथ साथ प्रोविजंस हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि कंपनी बहुत ज़्यादा थोड़ा सा हमें लगता है कि थोड़ा सा इसको रुकना चाहिए, तेज़ी से इतना ग्रो नहीं करना चाहिए। प्रोविजंस बढ़ रहे हैं, इसका मतलब कंपनी की एसेट क्वालिटी डाउन साइड पर जाते नजर आ रही है। प्रोविजंस बनाया जाता है डाउटफुल डेट्स के लिए, मतलब जब बैंक को लगता है कि हमने लोन दे तो दिया लेकिन शायद ये हमें वापस ना मिल पाए, तो पहले ही वो प्रोविजन बना देते हैं और उसको एक अमाउंट को सेट असाइड कर दिया जाता है कि मान लो कल को भाई सही में वो पैसा ना दे पाए तो यहाँ पे प्रोविजन से सेटल हो जाएगा वो चीज़। तो इसलिए अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी की इन दो रीजंस की वजह से कंपनी की नेट प्रॉफिट और ईपीएस यहाँ पे हम लोग को डाउन साइड आते नजर आई है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो कंपनी की एक अच्छी चीज़ ये है कि जीएनपीए और एनएनपीए मतलब नेट नॉन परफॉर्मिंग असेट और ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग असेट दोनों ही यहाँ पे हम लोग को लोअर साइड पे आते नजर आए हैं। मतलब अभी के लिए तो कुछ खतरा नजर नहीं आ रहा है, बट अगर ऐसे ही चीज़ें चलती रहीं तो आने वाले समय में कंपनी की एसेट क्वालिटी डाउन साइड पे जाते हम लोग को नजर आ सकती है। तो आने वाले 2 से 3 क्वार्टर में भी हम लोग को थोड़ा सा कंपनी के अंदर नजर रखनी होगी कि बहुत ज़्यादा फास्ट पेस पे यहाँ पे ग्रोथ ना ले आए, मतलब कि नए-नए ब्रांचेस लगातार ना खुलते जाए, नए-नए लोन्स लगातार कंपनी देते ना जाए। सिक्योर्ड फॉर्म में अगर लोन देती है कंपनी के लिए तो वो अभी इस टाइम पे अच्छा रहेगा कंपनी के लिए, और साथ ही साथ अगर और ज़्यादा ब्रांच नहीं खोलती है और लिमिटेड ब्रांचेस खोलती है तो वो भी कंपनी के लिए बेनिफिशियल रहेगा। मतलब ये समय ये ऐसा है एक बैंक के लिए कि यहाँ पे कंपनी को अपना आरओसी और आरओई बढ़ाने की ज़रूरत है, और वो तभी हो पाएगा जब थोड़ा सा एक बार कुछ सांस ले, थोड़ा सा एक धीमे पेस पे कंपनी यहाँ पे ग्रो करे। और वैसे भी यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में वॉरेन बफे भी कहते हैं कि अगर एक आप लोग स्मूथ पेस और बहुत ज़्यादा मतलब ग्रीडीनेस के साथ आगे नहीं बढ़ते हो और स्मूथली बिजनेस करते हो तो आपका बिजनेस यहाँ पे काफ़ी अच्छा हो सकता है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर और insurance sector one of the best sectors होते हैं पैसे बनाने के लिए। तो जैसा यस बैंक ने किया था, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव लोन्स अगर प्रोवाइड कर रही थी तो वो एक खतरे की घंटी बज सकती है यहाँ पे। लेकिन अभी ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा है और बैंक भी ये चीज़ रिकॉग्नाइज करती है, तो यहाँ पे हम लोगों को कोई इशू नहीं है। बट ये क्वार्टर थोड़ा सा हम लोग का रिजल्ट खराब गया है। अब यहाँ पे अगर कंपनी के वैल्यूएशन की बात की जाए तो अभी हम लोग को वैल्यूएशन गैप इतना नज़र नहीं आ रहा है। हम लोग को यहाँ पे कह सकते हैं इनफैक्ट एक परफेक्टली वैल्यूड कंपनी यहाँ पे नजर आ रही है। सेल्स ग्रोथ जैसा हम लोग रिजल्ट ने देखा हम लोग को अभी फिलहाल अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की बात की जाए तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे पूरा अगर रिजल्ट लोगे तो यहाँ पे सेल्स डेफिनेटली हम लोग को बढ़ते नजर आ रही हैं। साथ ही साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे अगर टोटल बारह साल से बारह, सॉरी बारह साल कह रहे हैं, बारह महीने से बारह महीने अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ पे फिर से आपको यहाँ पे नेट प्रॉफिट के अंदर इंक्रीमेंट देखने के लिए मिलेगी। लेकिन अगर यहाँ पे मार्च 2024 और यहाँ पे मार्च 2023 का रिजल्ट अगर कंपेयर करो तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा डिप देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा अगर नीचे आएंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 36% से बढ़ के 37 पे आई है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ते नजर आ रही है, बट डी आई की होल्डिंग ऑन the contrary थोड़ा सा कम हो रही है। मतलब यहाँ पे जो एफ आई ने खरीदा डी आई ने बेचा। इसके अलावा पब्लिक की होल्डिंग अगर देखी जाए तो वो यहाँ पे काफ़ी हद तक कम हो चुकी है। तो फिर से एक ही अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बेसिस पर डिस्कस किया जाए तो एक अच्छी चीज़ है यहाँ पे। इसके अलावा अगर यहाँ पे अगर प्राइस अगर देखो तो अभी कंपनी थोड़ा सा यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर आप लोगों को नजर आ जाएगी। यहाँ पे अगर देखा जाए इस डाउन ट्रेंड का ब्रेक करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंपनी के लिए। अगर ये डाउन ट्रेंड ब्रेक होता है तभी हम लोग को कुछ अपसाइड देखने के लिए नजर आ सकता है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो यहाँ पे ई एम एस का भी सपोर्ट लिए है, two hundred E M A, fifty E M A, one fifty E M A तीनों इसी लेवल पे है। तो अगर डाउन साइड पे इसके नीचे जाती है तो वो कंपनी के लिए थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। ऑल्दो अगर देखा जाए तो एक बार ऑलरेडी ब्रेक कर चुकी है और उसके बाद यहाँ पे रिटेस्ट दे चुकी है, बट यहाँ पे अगर सेकंड टाइम अगर फिर से ब्रेक करती है तो उसको कोइंसिडेंस नहीं कहा जाएगा, फिर थोड़ा सा डाउन साइड और साइडवेज मार्केट में कुछ समय तक कंपनी जा सकती है। अपसाइड के लिए यहाँ पे ये वाले लेवल्स ब्रेक करना कंपनी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, 85.50। उसके बाद यहाँ पे अपसाइड के आपको 92.20 और साथ ही साथ यहाँ पे 99.70 तक का टारगेट देखने के लिए मिल सकता है।
लॉन्गर रन में कंपनी के एस्टिमेट्स हैं कि यहाँ पे 20 साल के अंदर यहाँ पे 20 सीएजीआर से मतलब अराउंड 38x आपका यहाँ पे पैसा बढ़ा सकते हैं, लेकिन ये कंपनी की फॉरवर्ड लुकिंग स्टेटमेंट है जो कि काफ़ी लंबे टाइम स्पैन के लिए है। तो अभी के हिसाब से हम लोग को यहाँ पे जज करना होगा, ना कि 20 साल के लिए। और अभी के हिसाब से अगर देखा जाए तो रिजल्ट थोड़ा सा स्लाइटली हमसे पूछोगे तो नेगेटिव साइड पे यहाँ पे हम लोग को नजर आ रहा है। बट ऑल्दो हमें लगता है कि ये 2 से 3 क्वार्टर के अंदर ठीक भी होना हो जाना चाहिए। तो बैंक अगर देखा जाए तो अभी हेल्दी ही नजर आ रही है, अभी यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा खतरे की घंटी हम लोग को नहीं दिख रही है। बट नॉनदलेस थोड़ा सा आप लोग कॉशियस रखिएगा, मतलब प्रिकॉशन रखना। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.